Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस video में आप देखेंगे hindi का syllabus nursery class के लिए। आपके बच्चे अगर nursery class में हैं और आप जानना चाहते हैं कि उन्हें आप क्या-क्या पढ़ा सकते हैं तो एंड तक वीडियो जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। सबसे पहले आपको बच्चों को स्ट्रोक्स की प्रैक्टिस करवानी है, जिसमें कि आप स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन और कर्व्स की प्रैक्टिस करवा सकते हैं। इनकी प्रैक्टिस आपको बहुत अच्छे से करवानी है क्योंकि ये बहुत हेल्पफुल होते हैं बच्चों को पेंसिल को ग्रिप करने में हेल्प होगी इससे, क्योंकि हिंदी जो है वो डिफिकल्ट होती है लिखने में, तो आप जितने अच्छे से इनकी प्रैक्टिस करवाएंगे उतने आसानी से बच्चे लिख पाएंगे। Nursery में बच्चों को स्वर होते हैं, यानी कि अ से अह तक ही है जो बच्चों को सिखाया जाता है, यानी अ से अह तक बच्चों को हर वर्ण को पहचानना आना चाहिए, पढ़ना आना चाहिए, उनका सीक्वेंस आना चाहिए और लिखना भी आना चाहिए। यानी कि स्वर जो है वो पूरी तरह से बच्चों को Nursery में बनना चाहिए। तो इसके लिए आप बच्चों को ओरली पढ़ाएं, चार्ट की हेल्प ले सकते हैं आप, तो उन्हें पढ़ना आना चाहिए। रैंडमली आप बच्चों को कोई भी लेटर लिखने के लिए कहिए ताकि वो उसे लिखना भी सीख सके और उन्हें हर वर्ण के बारे में पता हो कि किसे क्या कहा जाता है। जब आप लिखवाने की प्रैक्टिस करवाए तो आपने जब ट्रेसिंग करवा दी उसके बाद में आप एक एक वर्ण को दे सकते हैं, जैसे इस तरह से डॉट डॉट्स बना के आपने दे दिया। इसकी प्रैक्टिस जब आप अच्छे से करवा ले फिर बच्चों को खुद से लिखने के लिए प्रैक्टिस करवाएं। फिर उसके बाद में आप इस तरह से प्रश्न दे सकते हैं, जैसे देख कर लिखो, तो यहाँ पर आपने एक वर्ण लिख लिया, उसके बाद में बच्चों को उन्हीं को देखकर थ्री टाइम्स या फाइव टाइम्स या टेन टाइम्स आप दे सकते हैं लिखने के लिए। डेली वन टू टू अक्षर की प्रैक्टिस करवा सकते हैं। फिर उसके बाद में खाली स्थान में सही वर्ण लिखो, इस तरह का प्रश्न दे सकते हैं। इस तरह से आप दे सकते हैं, जैसे अ से अह तक आपने लिख लिया और बीच के कुछ वर्ण जो होंगे वो मिसिंग होंगे, वो बच्चों को लिखने हैं। इस तरह से पूरे भी दे सकते हैं या चाहे तो आधे आधे करके भी दे सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर अ से उ तक दिए हैं। फिर उसके बाद में बाद वाला वर्ण लिखने के लिए, पहले वाला वर्ण लिखने के लिए और बीच वाला वर्ण लिखने के लिए भी आप दे सकते हैं। इससे बच्चे जो है सीक्वेंसिंग अच्छे से सीखेंगे। फिर उसके बाद में चित्र के साथ कुछ प्रश्न दे सकते हैं, जैसे चित्र देखकर सही वर्ण लिखो। यहाँ पर चित्र दे दिया है आपने, ये सारे ही जो है ये स्वरों से ही रिलेटेड प्रश्न रहेंगे। तो जैसे यहाँ पर ओखली का चित्र है तो यहाँ पर ओ लिखेंगे बच्चे, ये आम का चित्र है तो यहाँ आ लिखेंगे। फिर चित्र देखकर मिलान करो, यानी यहाँ पर चित्र दिया है और उसे सही वर्ण से बच्चों को मिलाना है। जैसे ये है इमली का चित्र तो छोटी ई से मिलाएंगे, अंगूर का है तो अंग से मिलाएंगे, ईख का है तो ई से मिलाएंगे। फिर उसके बाद में आप चित्र देखकर सही अक्षर पर गोला लगाओ, इस तरह का प्रश्न दे सकते हैं। यहाँ पर चित्र दिया है और सामने जो भी वर्ण लिखे उसमें जो सही वर्ण होगा उसमें बच्चों को गोला लगाना है। जैसे ये ऊन है तो बड़ा ऊ पे गोला लगाएंगे, ये ऐनक का चित्र है तो ए पर गोला लगाएंगे। फिर उसके बाद आप देख सकते हैं समान वर्णों की जोड़ी बनाओ। यहाँ पर समान वर्ण जो होंगे, जैसे यहाँ छोटी ई है तो इधर साइड जो छोटी ई लिखी है उसे मिलाना है, बड़ा आ से बड़ा आ को मिलाना है, ए से ए को मिलाना है। फिर आप प्रश्न दे सकते हैं वर्णों को सही क्रम में लिखो। यहाँ पर जो क्रम है वो गलत है, तो बच्चों को इनको सही क्रम में लिखना है। फिर आप बच्चों को कुछ कविताएं जो है वो प्रैक्टिस करवा सकते हैं।